दोस्तों आपके मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ रखे हैं, सबका आपको आंसर मिल जाएगा आज की वीडियो में। और हम करेंगे कुछ अंदर की बातें। चक्कर क्या है, आप में से काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं कि बजट में हमें अच्छे फ़ोन कब देखने को मिलेंगे। हालांकि अभी भी ऑप्शन आपको काफ़ी सारे मिल रहे हैं, बट अब आपको कुछ ऑलराउंडर फ़ोन भी देखने को मिल चुके हैं, वो भी बजट सेगमेंट में। और कुछ ऐसे फ़ोन हैं जो आपको जल्दी देखने को मिलने वाले हैं और वो गेम चेंजिंग बनेंगे अपने प्राइस पे। क्या कैसे सब बताता हूँ, वीडियो को एंड तक ध्यान से देखिएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है, is good to buy Realme nine Pro Plus for all rounder mobile. देखो यार, मुझे फ़ोन सही लगा, थोड़ी बहुत चीज़ें हैं जो इंप्रूव होनी चाहिए। एक तो मुझे बिल्ड क्वालिटी इस फ़ोन की अच्छी लगी है, लेकिन जो ग्लोसी फिनिशिंग है वो उतनी पसंद नहीं आई है। और कैमरा फ़ोन के ठीक है प्राइस के हिसाब से, बट थोड़े और इम्प्रूव ये हो सकते थे। बाकी मैं इसको ऑलराउंडर फ़ोन बोल सकता हूँ। ये फ़ोन आपको पच्चीस हज़ार से कम की रेंज में आराम से मिल जाता है, तो उस रेंज में मैं आपको ये रिकमेंड कर सकता हूँ। लेकिन अगर आपको Realme G T Neo 2 मिल रहा है कम प्राइस पे, तो वो, वो इसके कंपेरिजन में super value for money smartphone है पच्चीस हज़ार से कम की रेंज में। ये चीज़ आपको माइंड में रख के चलना होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, जो कि है, सर मैंने तेईस हज़ार में Realme G T Neo 2 ले लिया, ये सही डील है कि नहीं? जी हाँ, इस रेंज में इससे बेटर फ़ोन आपको नहीं मिलने वाला। ये एक है कंप्लीट पैकेज रियलमी की तरफ से स्नैपड्रैगन 870 के साथ। क्या Samsung S22+ iphone 13 से बेटर है या फिर पिक्सल 6? देखो इन तीनों को अगर आप कंपेयर करते हैं तो मुझे लगता है एंड्रॉयड में एस ट्वेंटी टू प्लस में आपको रिकमेंड कर सकता हूँ आराम से, और एप्पल में आईओएस में iPhone 13 एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ़ोन है। दोनों स्मार्टफोन की ऑडियंस बिल्कुल अलग है, फ़ोन दोनों ही टॉप क्लास के हैं। सर मुझे बजट में स्मार्टफोन चाहिए, आपको चाहिए वॉच 3000 की रेंज में, can you suggest me which one is best pick my question. देखो यार, आपके लिए मेरे अकॉर्डिंग Dizo वॉच स्पोर्ट 2 ये लॉन्च हुई थी अभी कुछ टाइम पहले, मैं इसका वीडियो भी कर चुका हूँ, वो आप चेक कर लेना। मुझे ये वॉच अपने प्राइस पे बेस्ट लगी है। 2000 के आसपास ये वॉच आपको मिल जाएगी, 2500 इस वॉच का प्राइस था, बट ऑफर्स में ये वॉच आप 2000 में बाय कर सकते थे। यहाँ पर एक मैं इसको कंप्लीट पैकेज बोल सकता हूँ स्मार्ट वॉच के लिए। बाकी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वो आप चेक कर लेना, वहाँ पर आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे इस वॉच को लेकर। Hello Anuj sir, under 20,000 and under 25,000 best allrounder smartphone. यार मैंने अभी वीडियो दिया आपको कि 20-25 हज़ार की रेंज में आप कौन सा फ़ोन बाई कर सकते हैं, वो आप चेक कर लेना, जिन डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आज की डेट में बहुत सारे फ़ोन हैं जो आपको इस रेंज में मिल रहे हैं। आप ऑलराउंडर फ़ोन उनमें से किसको कह सकते हैं, ये डिपेंड करता है आपकी प्रायोरिटी के ऊपर कि आप फ़ोन किस चीज़ के लिए बाय कर रहे हैं, क्या आपकी मेन प्रायोरिटी है। जैसे कि अगर आपको चाहिए best camera phone, camera phone इस रेंज का, तो मुझे सैमसंग एम फिफ्टी टू का कैमरा बेस्ट लगा पच्चीस हज़ार के आसपास की रेंज में। अगर आपको परफॉर्मेंस टॉप क्लास की चाहिए तो मैं आपको कहूँगा कि आप फ्लैगशिप किलर ले लो, स्नैपड्रैगन 870 आपको आराम से मिल जाएगा 25, 26, 27 इस रेंज में आप देख सकते हैं। बाकी जो पच्चीस हज़ार से कम का सेगमेंट है, Xiaomi 11i भी वहाँ पर बहुत ही पॉपुलर स्मार्टफोन है, उसकी परफॉर्मेंस भी टॉप क्लास की आपको मिल जाती है। Realme 9 Pro Plus भी अच्छा फ़ोन है, तो फ़ोन काफ़ी सारे हैं, वीडियो देख लेना, आपकी पूरी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। दोस्तों वीडियो में आपको अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे बताना कमेंट्स में, मैं आपको जो भी यहाँ पर फ़ोन बता रहा हूँ, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, आपके हिसाब से किस बजट में कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए, कमेंट करो, लाइक करो। हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। हेलो सर, मैं Redmi Note 10s लेने का सोच रहा हूँ। देखो फ़ोन सही है, फ्लिपकार्ट पे ऑफर में आपको बारह तेरह हज़ार का ये फ़ोन आराम से मिल जाएगा। तो अगर आपको बारह तेरह में मिल रहा है तब ये फ़ोन आप देख लेना, बट पंद्रह तक इस फ़ोन के लिए आप मत जाइएगा, ये मैं आपको कहूँगा। Best five G with AMOLED under fifteen thousand. यार पंद्रह से कम में फ़ोन तो काफ़ी सारे हैं, बट जहाँ पर एमोलेड दे रखा है वहाँ पर फाइव जी नहीं मिल रहा, और जहाँ फाइव जी है वहाँ पर एमोलेड नहीं मिल रहा। अगर आपको चाहिए ना एमोलेड इस रेंज में तो आपको वेट करना पड़ेगा। जो आपको फ़ोन थोड़े महंगे मिल रहे हैं पंद्रह बीस हज़ार के बीच में, उनका प्राइस थोड़ा कम होगा, वो आपको मिल जाएंगे फ़ोन पंद्रह हज़ार तक की रेंज में। इसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा कोई तगड़े वाले ऑफर्स का, और कुछ टाइम तक आपको ये ऑफर्स देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल तो ऑप्शंस उतनी ज़्यादा नहीं है एमोलेड प्लस फाइव जी की पंद्रह हज़ार से कम की रेंज में। इस पर भी मैं वीडियो कर चुका हूँ, वो भी आप चेक कर लेना, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। क्या आज के समय Realme 8 बारह हज़ार दो सौ पचास में लेना सही है? जी हाँ, इस रेंज में Realme 8 4G बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मार्टफोन है। परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, मज़ा आएगा आपको यूज़ करने का ये फ़ोन, आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आपको चाहिए एक बेस्ट कैमरा वाला फ़ोन, वो भी तीस हज़ार की रेंज में, और आपको नॉन चाइनीज़ फ़ोन ही परचेज़ करना है। तो ऐसे में तो आप जैसे कह रहे हैं कि ए सेवेंटी थ्री का आप वेट कर सकते हैं, तो जी हाँ, आपको वेट करना चाहिए। फ़िलहाल जो भी फ़ोन है तीस हज़ार में आपको चाइनीज़ फ़ोन ही मिलेंगे जो फ्लैगशिप किलर हैं और कैमरा कैमराज उनके अच्छे हैं। iQOO nine S C मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग फ़ोन लगा, तीस बत्तीस हज़ार में ये फ़ोन आपको मिल जाता है। इसका कैमरा भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, अपने सेगमेंट का best camera phone मैं इसको बोल सकता हूँ। या तो आप चाइनीज़ में लेना चाहते हो तो ये फ़ोन ले लीजिए, अगर आपको नॉन चाइनीज़ फ़ोन चाहिए तब आप वेट कर सकते हैं ए फिफ्टी थ्री या ए सेवेंटी थ्री का। ये फ़ोन आपको जल्दी इंडिया में देखने को मिलने वाले हैं। क्या एफ ट्वेंटी थ्री बल्कि फील होता है? नहीं, मुझे ये फ़ोन बल्कि फील नहीं हुआ। यूज़ करने में फ़ोन ये कंफर्टेबल लगता है, आप देख सकते हैं। अगर आपको ऐसा फ़ोन चाहिए जो बल्कि ना हो, कंफर्टेबल हो, सिक्योरिटी फ़ोन की अच्छी हो, तब ये फ़ोन पंद्रह हज़ार की रेंज में एक टॉप क्लास का फ़ोन है। पच्चीस हज़ार में आपको फ़ोन चाहिए बेस्ट कैमरा और डिस्प्ले के लिए। देखो मैंने कहा जैसे आपको बीस से पच्चीस में फ़ोन काफ़ी सारे हैं, लेकिन कैमरा बेस्ट लगा मुझे Samsung M fifty two five G का। डिस्प्ले फ़ोन का अच्छा है, एमोलेड डिस्प्ले है, one twenty hertz refresh rate के साथ। अनुज भाई आपके पंद्रह बीस गिव अवे रिजल्ट पेंडिंग है। जी हाँ, रिजल्ट अभी मेरे पेंडिंग थे और मैंने सब रिजल्ट निकाल दिए हैं, जल्दी मैं इनको पोस्ट करने वाला हूँ, तो दिल थाम के बैठना, हो सकता है आप ही जीत जाएं कुछ ना कुछ प्रोडक्ट। हाय सर, मुझे Redmi Note 11 Pro Plus मिल रहा है अठारह हज़ार में, आपकी प्रायोरिटी है कैमरा एंड गेमिंग। देखो यार, अठारह हज़ार में ये अच्छी डील है, आप देख सकते हैं। बट कैमरा मुझे एक बार टेस्ट करना पड़ेगा इस फ़ोन का कहाँ स्टैंड करता है। अभी मैंने ये फ़ोन टेस्ट नहीं किया, तो कैमरा के लिए आप वेट कर लो। वैसे ऑन पेपर में देख कर कह सकता हूँ कि मुझे ये फ़ोन सही लगा प्राइस के हिसाब से, अठारह हज़ार के हिसाब से तो टॉप क्लास का। Under fifteen to twenty five thousand best camera phone, पच्चीस में तो बता चुका हूँ मैं आपको सैमसंग एम फिफ्टी टू, और पंद्रह के अंदर अगर आपको चाहिए ना best camera phone पंद्रह से कम की रेंज में, iQOO z6 इस टाइम पे best camera phone बन चुका है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड। चौदह हज़ार का ये फ़ोन आपको मिल रहा है और मुझे लगता है इसको बीट करना इस रेंज में बहुत ही मुश्किल है। परफॉर्मेंस, कैमरा, सब कुछ इस फ़ोन का टॉप क्लास का लगा मुझे प्राइस के हिसाब से। यहाँ पर है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव जिसकी परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल है। अगर आप चौदह हज़ार के हिसाब से देखते हैं तो गेमिंग करो, नॉर्मल यूज़ हो, कुछ भी करो, आपको मज़ा आएगा फ़ोन यूज़ करने का। बेसिकली मैं ये कह सकता हूँ जो वीवो टी वन है उसी का छोटा भाई है iQOO Z six. Vivo T one का कैमरा थोड़ा वीक था, इसका कैमरा इंप्रूव हो चुका है। बीस हज़ार की रेंज में कोई ऐसा फ़ोन जो बैकग्राउंड में छः से ज़्यादा एप्लीकेशन, हैवी एप्लीकेशन रन करें। देखो जो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव है ये अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पर मैं कह सकता हूँ आप अच्छे से एप्लीकेशन को बैकग्राउंड में रन कर सकते हैं, तो ये आप देख लेना। Redmi Note eleven Pro Plus आपको मिल सकता है कम प्राइस पे, तो वो आप देख लेना। अदरवाइज़ आपको बहुत ही जल्दी वन प्लस का बजट वाला फ़ोन देखने को मिल जाएगा। ये मैं आपको एक अंदर की बात बता रहा हूँ। ये मेरे सर्कल में कुछ फ़ोन लोग फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, टेस्टिंग कर रहे हैं फ़ोन की। इसकी वीडियो आपको जल्दी मिलेगी। इंडिया में ये फ़ोन जल्दी लॉन्च होने वाला है। इसका नाम होगा OnePlus Nord C two lite. इसमें भी होगा स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव और ये फ़ोन आपको मिल सकता है पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास की रेंज में। मेरे अकॉर्डिंग आपको इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्टरी प्राइस मिलेगा इसका पंद्रह हज़ार और वैसे इसका प्राइस होगा सोलह हज़ार के आसपास। ये मुझे लग रहा है अगर पंद्रह हज़ार का मिलता है ना आपको वन प्लस का ये फ़ोन, तो मैं कहूँगा आपको मज़ा आ जाएगा। लेकिन कमी ये रहेगी, एक तो यहाँ पर मिलेगी आपको प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी और एमोलेड डिस्प्ले इस फ़ोन में नहीं होगा, I P S panel होगा यहाँ पर, और कैमरा इस फ़ोन के शायद उतने स्ट्रॉन्ग आपको ना मिले। बाकी सारी बात यहाँ पर है प्राइसिंग की। अगर पंद्रह तक आता है फ़ोन फिर तो कैमरा भी उस प्राइस पर ठीक ही रहेगा, बट अगर फ़ोन अठारह तक हुआ तब मैं कहूँगा मज़ा नहीं आएगा आपको इसके कैमरा यूज़ करने का। जहाँ तक मुझे अंदर की बात पता चल रही है, ये फ़ोन आपको पंद्रह तक ही देखने को मिलेगा और पंद्रह में मज़ा आ जाएगा आपको इस फ़ोन को यूज़ करने का, बिकॉज यूज़र इंटरफेस इसका मुझे एक सही लगा यूज़ करने में। नोट सी टू का मैं बात कर रहा हूँ, सेम आपको वैसा ही मिलने वाला है नोट सी टू लाइट में भी। आईक्यू नाइन एस सी या रियलमी जी टी नियो टू, देखो इन दोनों में से मैं आपको कहूँगा कि जो ऑलराउंडर फ़ोन है ना वो है iQOO nine S C. New भी है, परफॉर्मेंस अच्छी है, कैमरा टॉप क्लास के हैं, बिल्ड क्वालिटी वगैरह सब कुछ यहाँ पर टॉप क्लास का मुझे लगा, आप ये देख सकते हैं। Best smartphone under thirty के, देखो एक तो आपको तीस हज़ार में आईक्यू सेवन मिल जाता है जो मुझे अच्छा फ़ोन लगता है, और आईक्यू नाइन एस सी एक बहुत ही अच्छा फ़ोन है, आपको ऑफर में ये फ़ोन इकतीस तक आराम से मिल जाएगा। और Realme G T Neo two भी एक काफ़ी सही फ़ोन है। ये तीन फ़ोन आप देख सकते हैं यहाँ पर, तीनों में ही आपको मज़ा आएगा यूज़ करने का। तीनों को मैं एक ऑलराउंडर पैकेज बोल सकता हूँ। Poco F four G T अप्रैल में लॉन्च होगा या नहीं? जी हाँ, Poco F four G T अब दूर नहीं है, ये फ़ोन आपको इंडिया में जल्दी देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर ये फ़ोन रहेगा एक सबसे सस्ता flagship killer phone Indian market का, ऐसे लीक्स कह रहे हैं। बाकी देखते हैं क्या होता है आने वाले टाइम में।
Please suggest me which one to buy, Samsung Galaxy A fifty two four G twenty twenty one versus Samsung M fifty two five G. यहाँ पर मैं आपको बिना किसी डाउट के रिकमेंड करूँगा M fifty two five G, जो कि एक ऑलराउंडर फ़ोन है सैमसंग की तरफ से। हाँ, यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो स्टीरियो स्पीकर्स नहीं है और बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर ए फिफ्टी टू जैसी आपको नहीं मिलती, बाकी सब कुछ टॉप क्लास का है। या फिर आप वेट कर सकते हैं ए फिफ्टी थ्री का, ये फ़ोन आपको बहुत ही जल्दी इंडिया में देखने को मिल जाएगा। मैंने देखा है अच्छा फ़ोन है, अगर प्राइसिंग ठीक आती है तो ये फ़ोन भी धमाल मचाएगा इंडियन मार्केट में। यहाँ पर होगा एक्सिनोस वन टू एट ज़ीरो जो कि बना हुआ है फाइव नैनोमीटर पे। प्रोसेसर भी यहाँ पर काफ़ी सही है, ये गेमिंग वगैरह करने का मज़ा आएगा आपको इस फ़ोन में। ओ I S वगैरह सब कुछ इस फ़ोन में आपको मिलने वाला है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो आपको वेट करना चाहिए ए फिफ्टी थ्री का। जहाँ तक एम फिफ्टी थ्री की बात है तो वो भी आपको जल्दी इंडिया में देखने को मिलेगा। एम फिफ्टी थ्री जो आपको मिलने वाला है ना ए फिफ्टी थ्री, वैसे ही सेम रहेगा एम फिफ्टी थ्री, थोड़ी बहुत चीज़ें यहाँ पर प्लस माइनस की जाएंगी इस फ़ोन में। सर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आईफोन एस सी ट्वेंटी ट्वेंटी ले लूँ पच्चीस हज़ार की रेंज में? नहीं, मैं आपको ये फ़ोन रिकमेंड नहीं करूँगा। ये फ़ोन यूज़ करके ना आपको बहुत ही ओल्ड स्टाइल फ़ोन की फीलिंग आने वाली है। छोटा सा फ़ोन है, बैटरी बैकअप फ़ोन का अच्छा है नहीं तो भूल जाओ इसको आप। बेस्ट फ़ोन अंडर सेवनटीन की आपकी वैरायटी है gaming, camera and AMOLED display. देखो यार सत्रह के अंदर फ़ोन तो बहुत सारे हैं, but AMOLED plus high performance ये कॉम्बिनेशन कम देखने को मिल रहा है। आपको मिल जाएगा MediaTek Helio G ninety six plus AMOLED plus अच्छा कैमरा, ये आप देख सकते हैं। Poco M four Pro four four G था, वो देख लेना, अच्छा पैकेज है। Best front and rear camera phone पच्चीस हज़ार के आसपास की रेंज में। देखो यार वीवो वी ट्वेंटी थ्री आपको नहीं चाहिए बिकॉज उस फ़ोन में नोच है। उसके अलावा तो एम फिफ्टी टू ही है जिसका कैमरा मुझे सही लगता है पच्चीस हज़ार की रेंज में। बाकी Xiaomi eleven i, Realme nine Pro Plus, इनका कैमरा उस लेवल का नहीं है जो मैं आपको कहूँ फ्रंट और रियर के लिए आप परचेज़ कर लीजिए। तो फिलहाल तो एक ही ऑप्शन लगा मुझे सही। भाई नेक्स्ट सेल कब निकलेगी फ्लिपकार्ट अमेजोन पर? तो एक सेल तो चल ही रही है, अभी ख़त्म होने वाली है। इसके अलावा जो न्यू सेल है उसके लिए आपको नेक्स्ट मंथ का वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट मंथ आपको समर सेल देखने को मिल सकती है। यहाँ पर भी कुछ ना कुछ आपको तगड़े डिस्काउंट दिए जाएंगे, तो थोड़ा वेट कीजिए। Is Redmi Note eleven Pro good option under twenty K? देखो एक ठीक ऑप्शन है, ऐसा नहीं है कि कुछ आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर दिया जा रहा है, बट जो आपको मिल रहा है उस रेंज में बाकी लोग भी दे रहे हैं, ये मैं कहूँगा। बट आप देख सकते हैं फ़ोन अच्छा है, मैं यूज़ कर रहा हूँ फ़ोन, ठीक लगा मुझे यूज़ करने में तो। बट मुझे लगता था यार अगर जो सिक्स नाइन्टी फाइव वाला है वो मिलता ना सोलह सत्रह में, तब कुछ ज़्यादा बढ़िया बात बन जाती। अभी फाइव जी मोबाइल लेना सही है। देखो फाइव जी मोबाइल आप ले सकते हैं, बट आप देख लेना कि फाइव जी के लिए आपको कहाँ कहाँ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है। कई बार क्या हो रहा है ना, फाइव जी के चक्कर में हम डिस्प्ले परफॉर्मेंस से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, वो चीज़ मत करना और फाइव जी ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है।
अगर आप पंद्रह से कम में फ़ोन ले रहे हैं तब आप फाइव जी के पीछे मत भागिएगा, तब फोर जी आपको ज़्यादा अच्छे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। बट अगर आप कोई प्रीमियम मिड रेंज का फ़ोन ले रहे हैं तब आपको अच्छे फाइव जी ऑप्शन मिल रहे हैं, जिनको मैं एक कंप्लीट पैकेज भी बोल सकता हूँ। तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चन, मुझे उम्मीद है आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। मैं आपको बाकी यही बता रहा हूँ कि काफ़ी सारे न्यू फ़ोन हैं जो आपको देखने को मिलने वाले हैं। एम फिफ्टी थ्री लाइन में है, A fifty three, A seventy three जल्दी आपको मिलने वाले हैं फ़ोन। अगर आपको पच्चीस हज़ार से ऊपर की रेंज में कोई फ़ोन चाहिए तो मेरे अकॉर्डिंग तो सैमसंग में तो आपको थोड़ा वेट करना ही चाहिए। साथ में आईक्यू के भी और वीवो के भी न्यू फ़ोन आपको देखने को मिलेंगे। वन प्लस भी बजट में फ़ोन लॉन्च करने वाला है। मेन तो OnePlus Nord C two lite, ये जो फ़ोन है ना, पंद्रह हज़ार में ये फ़ोन गेम चेंजिंग फ़ोन बन सकता है वन प्लस की तरफ से। बाकी चीज़ें तो हम देखेंगे फ़ोन हाथ में आने के बाद। फिलहाल जो लीक्स कह रहे हैं, जो मैंने सुने अब तक इस फ़ोन के बारे में, मैं कह सकता हूँ पंद्रह तक आया फ़ोन तब तो मस्त काम हो जाएगा। बिल्ड क्वालिटी, डिस्प्ले थोड़े कॉम्प्रोमाइज़ हैं फ़ोन में, पर वन प्लस ब्रांड के हिसाब से ना सही है फ़ोन बहुत। इस टाइम मैंने देखा है जो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव है, ये बहुत ही पॉपुलर हो चुका है दस से लेकर बीस हज़ार के बीच में, और ये परफॉर्मेंस भी आपको बहुत बढ़िया दे देता है। तो अगर आपको ये प्रोसेसर मिल रहा है इस रेंज में और साथ में डिस्प्ले वगैरह सब कुछ टॉप क्लास का है, उसका आप बोल सकते हैं एक ऑलराउंडर फ़ोन। जैसे मैंने आपको वीडियो दी थी Poco X4 Pro की, वो भी आप चेक कर लेना। वहाँ पर डिस्प्ले एमोलेड है, हाई रिफ्रेश रेट है, Snapdragon six ninety five, camera phone का अच्छा है। वो फ़ोन भी इंडिया में आने वाला है, वो भी बीस हज़ार से कम की रेंज में, उसको भी हम बोल सकते हैं ऑलराउंडर पैकेज। ये फ़ोन आपको अप्रैल में इंडिया में देखने को मिल सकता है। साथ में पोको एफ फोर जी टी भी आएगा इंडिया में, वो भी आपको अप्रैल में मिल सकता है ये फ़ोन पच्चीस हज़ार के आसपास की रेंज में। ये बनेगा इंडिया में एक फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन। और आपको एक और फ़ोन मिलेगा स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी के साथ, ये भी होगा पोको का स्मार्टफोन। मेरे अकॉर्डिंग ये फ़ोन आपको मिल सकता है बीस हज़ार से कम की रेंज में। तो पोको एक्स थ्री प्रो है, इसका ट्रू सक्सेसर आप उस फ़ोन को बोल सकेंगे। यहाँ पर आपको एट सिक्सटी से ऊपर का प्रोसेसर मिलेगा और मुझे लगता है उसके बाद तो एट सेवेंटी आपको देखने को मिल सकता है, वो भी कम प्राइस पे। अगर एट सेवेंटी मिल गया ना सत्रह अठारह हज़ार में, तो मैं कहूँगा पूरी मार्केट में धमाल मच जाएगा और पबजी का ट्रेंड ना और भी नेक्स्ट लेवल पहुँच जाएगा, बिकॉज पबजी के लिए एट सेवेंटी बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। और अगर आपको मिल जाए बीस हज़ार से कम की रेंज में तो उससे बड़ी तो कोई बात हो नहीं सकती है। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिली होगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.